इस्राइल हमास युद्ध के महिनों बीच जाने के बाद भी संघर्ष जस्कतस बना हुआ है वार पलट वार से सैगडों जिंदगिया तबाह हो रही है तो लाखों बेघर हुए ये खोनी जंग हर दिन एक नई तबाही की दास्ता लिखती जा रही है इस्राइल हमास युद्ध से ऐसा कोहराम मचा है कि इसकी जद में पुरमिडिलीस्ट आ गया है गाजा में इस्राइली से ना कमजोर पड़ रही है या यू कहें कि युद्ध ने इस्राइल हमास दोनों को एक स्थेती पर लाकर खड़ा कर दिया है दोनों एक दूसरे के खात्मे की कसम खाये हुए है इस्राइल को जहां अमेरिका का साथ मिल रहा है जबकि हमास को इराक से लेकर लिबनान और सीरिया से लेकर यमन के विद्रोही लड़ाकों का भी समर्थन मिल रहा है इरान समर्थित ये सभी संगठन अवेक होकर इस्राइल पर हावी है इराक के इसलामिक प्रतिरोध निगोशना की कि उसके लड़ाकों ने ड्रोन का इस्तमाल कर दक्षणी कबजे वाले फिलिस्तीन में एलेट शहर में एक महत्वपूर्ण लक्ष पर हमला किया ये उप्रेशन फिलिस्तीन और गाज़ा के लोगों के समर्थन में और इस्राइल से लड़ने की अपनी प्रतिवर्दता के तहट किया गया प्रतिरोध ने इस्राइल के गढ़ों पर हमला जारी रखने की कसम भी खाई है बता दे कि एराक के इसलामी प्रतिरोत का हालिया हमला होती विद रोहियों के साथ जॉइन्ट मिलिटरी आपरेशन की गोशड़ा के बाद आया है जो एराकी प्रतिरोत के साथ किये गए थे इसमें चार इस्राहिल के जहाज तो एक अमेरिकी यूद पोट आईजन हावर को निशाना बनाया गया था इस्लामिक प्रतिरोद एक दूसरे अभियान में भूमद सागर में हाइफा के कबजे वाले बंदरगा के रास्ते में शॉर्ट हॉन एक्सप्रेस जहाज को निशाना बनाया था दोनों आपरेशन को अंजाम देने के लिए हमलावर ड्रोन का इस्तमाल किया गया था प्रतिरोद ने दावा किया कि टारगेट पर सीधे और सटीक हमले किये गए यमन आर्म्ट फोर्स ने दावा किया कि वे फिलिस्तीनी लोगों के समर्थन और जीत में इराकी प्रतिरोत के साथ सहयोग करना और जॉइन्ट मिलिटरी आपरेशन को चलाना जारी रखेंगे ये सिल्सला तब तक जारी रहेगा जब तक इसरायल गाजा में हमलों को बन नहीं कर देता और नाका बंदी हटा नहीं लेता मता दे कि इराक के इसलामिक प्रतिरोत कब से इसरायल जब से इसरायल ने अक्तूबर की शुरुआत मिलाजा पर नरसंगार युद शुरु किया तक गाजा में इसरायल के खून खराबे को मिल रहे अमेरिकी समर्थन से प्रतिरोत तिल मिलाया हुआ है यही वजह है कि इराक और पडोसी सीरिया में इसलामिक प्रतिरोत ने अमेरिकी सैने ठिकानों पर भी जोरदार हमला कर बड़े नुकसान कदावा किया है इसके साथ ही इसराइल का साथ देने के लिए अमेरिका को बुरे अंजाम जहलने की चेतावनी भी डिडाली है इसराइल के खिलाफ इराक के इसलामिक प्रतिरोत के रवाईये को देखें तो वह काफी उग्र हो गया है समू के लड़ाके ड्रोन से लेकर मिसाइलों तक का इस्तमाल कर इसराइल पर हमला कर रहे है समू ने इसराइल को चिताया है कि वह इसराइल के खिलाफ लंबे संगर्श के लिए तयार है उसके लड़ाके एडवांस हथियारों से लैस हैं जो इसराइली बलों के लिए काल बन गए है इसराइली सेना पर हो रहे इस चरम पंतिक गुट के हमलों से मिडिल इस्ट में तनाव काफी बढ़ चुका है